Hello and welcome to study24hr. तो आज के हम अपने reasoning के सेशन में पढ़ने जा रहे हैं logical arrangement of word, यानी कि इस तरह के reasoning के क्वेश्चंस में आपको बहुत सारे वर्ड्स दे दिए होंगे, उनको अरेंज करना होगा एक लॉजिकल ऑर्डर में। अब ये लॉजिकल ऑर्डर कैसा भी हो सकता है, logical order as per alphabets हो सकता है, logical, uh, order as per their meaning हो सकता है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देके बताता हूँ। कुछ वर्ड दिए हुए हैं, जैसे ऑफिस, ठीक है, लंच, ठीक है, ब्रेक एंड स्नैक्स। स्नैक्स मतलब जो शाम का नाश्ता होता है उसको हम स्नैक्स बोलते हैं। कि भाई ये चार वर्ड हैं, 1 2 3 एंड 4, इनको लॉजिकली अरेंज करके बताओ। तो कैसे हम इसकी क्रोनोलॉजी ढूंढेंगे? पकड़े हम ऑफिस, लंच, लंच कब होता है? दोपहर में होता है। ब्रेक कब होता है? जब हम कोई काम कर रहे होते हैं उसके बीच में एक ब्रेक होता है, ठीक है। स्नैक्स क्या होता है? शाम को होते हैं। ऑफिस, ठीक है, कोई ऑफिस होता है। तो लंच, ब्रेक और स्नैक को समझ, देख के हम समझ जाना चाहिए कि ये बात हो रही है ऑफिस की, ठीक है। तो क्रोनोलॉजी इसकी कैसे बनेगी कि ऑफिस गए, ठीक है, ऑफिस में हुआ ब्रेक, ऑफिस में हुआ ब्रेक, ब्रेक में किया लंच, ठीक है, लंच करने के बाद फिर काम किया, काम करने के बाद जब शाम हो गई तो हमें मिले स्नैक्स। यानी कि क्रोनोलॉजी देखेंगे, फर्स्ट ब्रेक थर्ड पे है और लंच है और स्नैक फोर्थ पे है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा 1 3 2 4। तो ऐसे ही बहुत सारे ऑप्शन दे के रखे होंगे, उनमें से आपको एक करेक्ट ऑप्शन चूज करना होगा as per their chronology, as पर their logical arrangement, ठीक है। अब ये मैंने आपको पहले भी बताया कि दो टाइप के मेजरली इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आ, सिर्फ दो टाइप के ही होते हैं, या तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करने के लिए अरेंजमेंट होगा और या फिर जो लॉजिकल अरेंजमेंट होगा वो रिलेटेड होगा मीनिंगफुल वर्ड से, ठीक है। तो दो तरह के होते हैं मेनली, दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टाइप 1 Logical arrangement as per meaningful words. Words type one. और टाइप टू में जो सवाल पूछे जाते हैं, क्वेश्चन किए जाते हैं, वो होता है logical arrangement as per alphabetical order. Order, ठीक है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो सिर्फ दो तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कहाँ कहाँ पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन, ये भी डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले railways, group C group D के जो एग्ज़ाम हैं, एग्ज़ाम में पूछे जाएँगे। अगर हम बात करें एसएससी की, CHSL, CGL, Delhi police, CPO, exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा जो various university entrance exam test होते हैं, mainly CUET, common university entrance test, ठीक है, एंट्रेंस। और इसके अलावा आ, आपके जो हो गए डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी के टेस्ट हो गए, यूटी कर देते हैं इसे हम, यूटी यूनिवर्सिटी टेस्ट, ठीक है, यहाँ पूछा जाता है इससे रिलेटेड सवाल। तीसरा, जो विद्यार्थी, जो स्टूडेंट आफ्टर ट्वेल्थ लॉ वगैरह में इंटरेस्ट रखते हैं, लॉयर बनना चाहते हैं, जज बनना चाहते हैं, उनके लिए पूछा जाता, उनके, उनके टेस्ट में पूछा जाता है, जैसे क्लैट हो गया, आईलेट हो गया, D U L L B हो गया, ठीक है, यहाँ से पूछा जाता है। इसके अलावा स्टेट पीएससी में जितने भी हमारे स्टेट पीएससी हैं उनके सी सेट पोर्शन में इस सवाल को पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम, उसमें इस क्वेश्चन को पूछा जाता है। यानी कि छोटे से लेके बड़े तक, सबसे छोटे से सबसे बड़े में यहाँ से क्वेश्चन पूछा ही जाना है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ज़्यादा कोई ऐसा नहीं कि तीन चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप ग्रुप डी की बात करेंगे तो आपको यहाँ पे एक से दो क्वेश्चन मिलेगा, यहाँ बात यहाँ आ जाएंगे तो आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, यहाँ आ जाएंगे तो आपको एक से दो क्वेश्चन मिलेगा, और क्लैट एलेट पे आ जाएंगे तो एक से दो क्वेश्चन मिलेगा, स्टेट पीएससी में एक से दो क्वेश्चन मिलेगा, और सी यूपीएससी में कभी-कभी एक क्वेश्चन, हमेशा नहीं लेकिन कभी-कभी एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। यानी कि कुल मिला के यहाँ पे जो है एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन का टॉपिक है ये, जहाँ से आपका एक क्वेश्चन जो है स्ट्रांग होता है, ठीक है। और हम सब लोग जानते हैं कि भाई जो एग्ज़ाम में हर एक मार्क्स ज़रूरी होता है, ठीक है। एक नंबर आपको कट ऑफ के इस पार या उस पार करने की क्षमता रखता है। एक नंबर कम आप फेल, एक नंबर ज़्यादा आप पास, ठीक है। तो छोटा सा टॉपिक है, ठीक है। एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाना है जो कि इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो छोटा टॉपिक समझ के अवॉइड नहीं करना है। जो स्मार्ट स्टडी होती है, स्मार्ट स्टूडेंट होते हैं, वो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पे ही वर्कआउट करते हैं, ठीक है। जो स्टूडेंट ज़्यादा बड़ी बड़ी चीज़ों के चक्कर में पड़े रहते हैं, वो अक्सर इन छोटी छोटी चीज़ों को भूल जाते हैं और रिजल्ट क्या होता है, फेल्योर, ठीक है। फिर ये एक्सक्लूज आ जाता है कि यार हमने तो पढ़ाई बहुत करी थी लेकिन फिर भी फेल हो गए। पढ़ाई करी नो डाउट, लेकिन कहाँ पढ़ाई करनी है इसकी प्रॉपर स्ट्रेटजी आपने नहीं बनाई, आपने पेपर एनालिसिस नहीं किया, ठीक है। तो पेपर एनालिसिस ये कहता है कि भाई एक क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट, छोटा सा है। अगर मतलब मान लो कि पाँच छः लेक्चर का ये टॉपिक होता तो मेरे लिए अनइम्पॉर्टेंट होता, ठीक है। ये आ, एक ऐसा टॉपिक है कि आप अगर आप इसको एक घंटा या सवा घंटा आप इस पर एक्सपेंड कर जाते हैं, सिर्फ एक घंटा या सवा घंटा, एक क्वेश्चन आपकी मुट्ठी में है, ठीक है। आप हजारों घंटे पढ़ाई करते हैं सौ या दो सौ नंबर के पेपर के लिए, सौ या दो सौ नंबर के पेपर के लिए सौ, और आप पढ़ेंगे हज़ार घंटे, हज़ार आवर, ठीक है। मान लो अगर सौ सौ नंबर के लिए पढ़ रहे हैं तो आपने डिवाइडेड बाई सौ, यानी कि दस घंटे आप एक क्वेश्चन पे दे रहे हैं, ठीक है। और ये टॉपिक कैसा है कि आप सवा घंटे में, यानी कि आपके आठ से नौ घंटे की बचत और एक क्वेश्चन आपका तैयार, ठीक है। तो इसको इन डिटेल करेंगे और इतनी सारी प्रैक्टिस करेंगे कि कोशिश रहे कि एग्जाम में इससे बाहर कोई क्वेश्चन ना जाए, ठीक है। लेकिन जितना आप इस टॉपिक की प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ये जो टॉपिक है आपका मजबूत होता जाएगा और आपका जो एक नंबर है, ठीक है, वो एग्जाम में पक्का हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, टाइप वन से शुरू करते हैं।
Logical arrangement as per meaningful word, यानी कि कुछ वर्ड दे दिए होंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ऑफिस है, लंच, ब्रेक, स्नैक, तो ऐसे कुछ लॉजिकल वर्ड दे दिए होंगे और आपको उनको मीनिंगफुल ऑर्डर में लगाना होगा। मीनिंगफुल ऑर्डर मतलब जब आप एक क्रोनोलॉजी निकालें तो एक मीनिंग निकलेगा। जैसे हम पहले डिस्कस कर रहे थे कि पहले हम ऑफिस जाते हैं, ऑफिस जा, जाने पे दोपहर को एक बजे ब्रेक होता है, ब्रेक में हम लोग चाय वाय पीते हैं, फिर लंच करते हैं, ठीक है। ब्रेक के बाद हम लंच करते हैं ना, ब्रेक के पहले लंच नहीं करते, तो ब्रेक के बाद आएगा लंच, ठीक है। उसके बाद हम फिर काम में लग जाते हैं और जब जैसे ही चार पाँच बजते हैं तो टाइम आ जाता है स्नैक्स का, जिसमें हल्की फुल्की चाय समोसे कंपनी की तरफ से या ऑफिस की तरफ से आपको हर रोज़ प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये एक प्रॉपर एनालॉजी है, ठीक है, एनालॉजिकल ऑर्डर है, क्रोनोलॉजी है, ठीक है। तो यही क्रोनोलॉजी आपको सीखने की ज़रूरत है और वो क्रोनोलॉजी आप कैसे सीखेंगे, बहुत सारी एक्सरसाइज की मदद से, ठीक है। तो चलिए पहले दोनों टाइप्स को समझ लेते हैं कि किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद जो है हम अपने थर्ड सेक्शन में इसको रिले-, इससे रिलेटेड बहुत सारी प्रैक्टिस करने की कोशिश करेंगे। चलिए, तो मीनिंगफुल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड में हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है फर्स्ट नंबर पे दे के रखा है प्लांट, ठीक है, सेकंड पे दे के रखा है फ्रूट, ठीक है, तीसरे पे दे के रखा है सीड, फोर्थ नंबर पे दे के रखा है फ्लावर और फाइव पे दे के रखा है ट्री, ठीक है। और हमारे जो ऑप्शन है वो कुछ इस तरह दिए गए हैं, three one five two, three one five four two, ठीक है। दूसरा जो ऑप्शन दे के रखा है three one two four five, three one two, three one two four five. जो हमारा ऑप्शन सी दे के रखा है, इन्होंने दे के रखा है three one five two four, three one five two four. D option जो हमारा दे के रखा है, इन्होंने दे के रखा है four three two five one, four three two five one, ठीक है। मीनिंगफुल वर्ड में हमें अरेंज करना है। तो प्लांट, ट्री, फ्लावर, सीड, यानी कि एक, अ, आपको ये पांचों वर्ड देखने से, अ, एक अंदाज़ा हो जाएगा कि एक बीज के बोने से लेके, एक बीज के बोने से लेके और एक फ्रूट के बनने तक की कहानी है, ठीक है। तो सबसे पहला जब फ्रूट ब-, आ, हमें मिलता है उससे पहले जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है, सबसे पहले हम लगाते हैं बीज, यानी कि सीड, ठीक। सीड से बनेगा क्या, प्लांट, छोटा पौधा, ठीक है। प्लांट से बनेगा ट्री, ठीक है। ट्री से बनेगा फ्लावर, और फ्लावर से बनेगा फ्रूट, फ्लावर से बनेगा फ्रूट। अब देखो सीड कौन से नंबर पे है, थर्ड नंबर पे है भाई। प्लांट कौन से नंबर पे है, पहले नंबर पे है, ठीक है। ट्री कौन से नंबर पे है, फिफ्थ नंबर पे है, ठीक है। इसके अलावा फ्लावर किस नंबर पे है, फोर्थ नंबर पे है। और फ्रूट कौन से नंबर पे है भाई, टू नंबर पे है। तो देखो हमारी जो ऑर्डर बना three one five four two, देखो कोई आंसर है यहाँ पे, three one five four two पहला ही आंसर है, ठीक है। तो कितना ईजी है, एक बार आप क्रोनोलॉजी समझ जाओ, ठीक है, उसके बाद कोई प्रॉब्लम आनी नहीं है। तो इसकी क्रोनोलॉजी भाई सीड है, सीड को प्लांट किया, प्लांट करके जब ट्री बना, ट्री से क्या हुआ, ट्री पे क्या आएंगे, फ्लावर आएंगे, और फ्लावर से ही फ्रूट बनता है, ठीक है, हमेशा फ्लावर से ही फ्रूट बनता है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा three one five four two. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बिल्कुल घबराना नहीं है, ठीक है। चीज़ें शुरू शुरू में टफ लगती हैं, लेकिन जब हम उनको अच्छे से समझ लेते हैं और उन पर अच्छे से वर्कआउट कर जाते हैं तो वही चीज़ें हम फिर, अ, हमें at the end of the day जो है इजी लगने लगती हैं। चलिए बहुत सारे एग्जाम्पल करेंगे इससे रिलेटेड। पहला इंजरी, दूसरा रिकवरी, तीसरा एक्सीडेंट, चौथा शोरूम, तीसरा शोरूम, और इसके बाद पांचवा है ड्राइव, और सिक्स है हमारा कार, ठीक है। आपके ऑप्शन कुछ इस तरह दे के रखें। ऑप्शन ए छः सौ तैतालीस पाँच सौ बारह, ऑप्शन बी है आपका पाँच सौ तिरसठ दो सौ चौदह, पाँच सौ तिरसठ दो सौ चौदह, ऑप्शन सी है आपका चार सौ पैंसठ तीन सौ बारह, चार सौ पैंसठ तीन सौ बारह, ठीक है।
डी। चार सौ पैंसठ तीन सौ बारह, उसके बाद चार सौ पैंसठ तीन सौ इक्कीस, चार सौ पैंसठ तीन सौ इक्कीस। अब देखो क्या चल रहा है यहाँ पे, क्या करने की कोशिश की जा रही है। Injury, recovery, accident, showroom, drive, car, यानी कि आपने लिंक करा कि भाई कार से एक्सीडेंट, इंजरी, रिकवरी शोरूम में मिलती है, कार को ड्राइव करते हैं, यानी कि कार से रिलेटेड प्रोसेस की बात हो रही है। तो कार सबसे पहले कहाँ होती है, कहाँ लॉन्च होती है? शोरूम में। शोरूम गए, ठीक है, कार करी परचेज, कार परचेज करी, ड्राइव करते हुए ले जा रहे थे, क्या हो गया? एक्सीडेंट। एक्सीडेंट में क्या हुआ? इंजरी। और इंजरी से हम फिर क्या करेंगे? रिकवर होने लगेंगे धीरे धीरे, है ना। यानी कि देखो शोरूम गए, गाड़ी के शोरूम कि भैया कार दे दो एक, ठीक है, कार मिल गई हमें। कार अब चल के तो जाएगी नहीं, हम ड्राइव करके ले जाना पड़ेगा या कोई ना कोई तो ड्राइव करके लेके जाएगा। तो कार को ड्राइव कर रहे थे, ड्राइव कर रहे थे, रास्ते में क्या हुआ कि भाई एक गाय दिख गई, भैंस दिख गई, और उसको बचाने के चक्कर में कर दिया हमने एक्सीडेंट। एक्सीडेंट में होगा तो क्या एकदम सीधे सीधे बच जाएंगे? नहीं, चोटें लगेंगी, चोटें लगेंगी तो हॉस्पिटल जाएंगे, हॉस्पिटल जाएंगे तो क्या होगा, डॉक्टर लगाएगा आपके पट्टी वगैरह लगाएगा, कुछ इंजेक्शन वगैरह लेगा देगा, कुछ ड्रिप लगाएगा, तो क्या होगा, आपके जो घाव हैं वो धीरे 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 भरने लगेंगे। तो ये है हमारी प्रॉपर क्रोनोलॉजी, ठीक है। चलिए तो अब बढ़ते हैं, शोरूम कौन से नंबर पे है? देखो फोर नंबर पे है। कार कौन से नंबर पे है? कार देखो सिक्स नंबर पे है। इसके अलावा फिर ड्राइव देखो, ड्राइव कौन से नंबर पे? फाइव नंबर पे है, ठीक है। और एक्सीडेंट किस नंबर पे है? देखो थ्री नंबर पे है। और इंजरी कौन से नंबर पे है? इंजरी कौन से नंबर पे है? देखो इंजरी पहले नंबर पे है, ठीक है। और रिकवरी कौन से नंबर पे है? देखो रिकवरी दूसरे नंबर पे, यानी कि देखो answer four six three four six five three one two, यानी कि चार सौ पैंसठ तीन सौ बारह। देखो कहाँ मिल रहा है, चार सौ पैंसठ तीन सौ बारह। Option C will be the correct answer, ठीक है। तो बस एक स्टोरी, कुछ वर्ड्स हैं, अगर आपको एक logical arrangement करना है तो उसको स्टोरी के रूप में पिरोने की कोशिश करो कि भाई पैसे, जॉब लग गई, खूब सारी सैलरी मिल गई, सैलरी लेके हम गए शोरूम, कार खरीदना है हमें, ठीक है, सपना था हमारा बचपन का कि कार खरीदें अपने पैसे से, गए शोरूम में खरीदी कार, कार को ड्राइव करके ले ही जा रहे थे कि रास्ते में गाय या भैंस पड़ गई। अब हम ह्यूमैनिटी वाले पर्सन, ठीक है, अब हम कार भैंस वगैरह में तो टक्कर मारेंगे नहीं, गाय वगैरह में तो टक्कर मारेंगे नहीं, ठीक है, तो गाय को बचाने के चक्कर में क्या हुआ, हमने गाड़ी दे दी खाई में और हो गया एक्सीडेंट। अब जब एक्सीडेंट होगा, का गाड़ी जो है खाई में गिरेगी या खड्डे में गिरेगी तो चोटें लगेंगी कि नहीं लगेंगी, कार टूटेगी, चोटें लगेंगी, चोटें लगेंगी तो आपको भर्ती कराना पड़ेगा हॉस्पिटल में। हॉस्पिटल में जाओगे तो डॉक्टर क्या करेगा, आपको अगर आपके खून ज़्यादा निकल गया होगा तो आपको बॉटल चढ़ाएगा, खून की बॉटल चढ़ाएगा, उसके बाद एनर्जी के लिए ग्लूकोज के ड्रिप लगाएगा, इंजेक्शन लगाएगा, ठीक है, आपके जो चोटें लगी होंगी वहाँ पे ट्यूब वगैरह लगाएगा, स्ट्रेचिंग वगैरह करेगा, ठीक है। स्ट्रेचिंग जब करेगा तो आपके जो घाव हैं धीरे धीरे भरने लगेंगे, दर्द धीरे धीरे कम होने लगेगा, यानी कि आप रिकवर होने लगेंगे। तो ये थी इन बर्ड्स की स्टोरी। और अगर आप एक परफेक्ट स्टोरी बनाना सीख गए, logical arrangement जो बर्ड्स हैं आपके उंगलियों पे, ठीक है, आपको फिर प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बार इमेजिन करना सीख जाओ, स्टोरी बनाना सीख जाओ, शब्द देख के स्टोरी बना दो, वर्ड देखा स्टोरी बना दी, ठीक है, तो आप मास्टर हो logical reasoning के जो वर्ड अरेंजमेंट है उसके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। हमारा जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है ट्रिलियन, दूसरा थाउजेंड, तीसरा थाउजेंड के बाद है बिलियन, बिलियन, फोर्थ है हमारा हंड्रेड, हंड्रेड और फाइव है हमारा मिलियन। और आपके आंसर कुछ इस तरह दे के रखे हैं इन्होंने, one two four, one two four three five, option B, one five three two four, one five three two four C. इसके अलावा four two three five one, four two three five one.
D four two five three one, four two five, four two five three one, ठीक है, ये देख के रखा है। अब जब आप इनको देखेंगे बिलियन, ट्रिलियन, हंड्रेड, थाउजेंड, ठीक है, तो किस चीज़ की क्या, आ, क्या है ये? ये काउंटिंग है एक तरह की। कितने रुपए हैं आपके पास? अगर सौ रुपए हैं हमारे पास, ठीक है। थोड़े और रिच आदमी से पूछा, उससे पूछा कि कितने पैसे हैं आपके पास? उन्होंने पाँच हज़ार रुपये हैं, five thousand rupees I have, five hundred rupees I have, ठीक है। और ज़्यादा थोड़ा और बड़े आदमी के पास गए, उन्होंने कहा कितने रुपए हैं आपके पास? उन्होंने कहा मेरे पास हैं पाँच मिलियन रुपीज़, ठीक है। थोड़े और बड़े आदमी के पास गए, उन्होंने कहा कितने? पाँच बिलियन रुपीज़। और सबसे बड़े आदमी के पास गए, उसने कहा पाँच ट्रिलियन रुपीज़। यानी कि एक तरह से मेजरमेंट दे के रखा है काउंटिंग का। तो सबसे छोटा मेजर कौन सा होता है? ठीक है, हंड्रेड, हंड्रेड, ठीक है। हंड्रेड के बाद क्या आता है? थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद आता है आपका थाउजेंड के बाद आएगा मिलियन। मिलियन कितने के बराबर होता है? दस लाख के बराबर होता है, ठीक है, टेन लाख के, one million is equal to ten lakh, ठीक है। इसके अलावा फिर चाहते हैं हम बिलियन पे, ठीक है। और सबसे बड़ा क्या होता है भाई? ट्रिलियन होता है, ट्रिलियन होता है। अब भिड़ाओ इसमें कौन सा कौन सा किस प्लेस पे? हंड्रेड, फोर, फिर थाउजेंड सेकेंड पोजीशन पे, मिलियन कौन सी पोजीशन पे? फाइव पोजीशन पे, फाइव, ठीक है। बिलियन कौन सी पोजीशन पे है? थ्री, ठीक है। इसके अलावा ट्रिलियन कौन सी पोजीशन पे है? वन पोजीशन पे है, ठीक है। Four two five three one, four two five three one, देखो कोई आंसर मिल रहा है? Four two five three one, four two five three one, option D will be the current answer, ठीक है। तो कितना इजी था, है ना। यूनिट्स को हमने देख लिया, काउंटिंग की यूनिट, है ना। आदमियों को गिनना हो भाई कितने आदमी हैं आपके यहाँ, उन्होंने कहा हमारे यहाँ पाँच सौ आदमी हैं हमारे टाउन में। थोड़े बड़े शहर में गए, है ना, उन्होंने कहा कितने आदमी हैं आपके टाउन में, उन्होंने कहा पाँच हज़ार लोग हैं, ठीक है। और थोड़े और मेट्रोपॉलिटन शहर में चले गए, उन्होंने कहा कि भाई हम कितने आदमी हैं, आपने कहा कि दस लाख, यानी कि वन मिलियन, ठीक है। इसके अलावा फिर जब आप गए किसी स्टेट में, उन्होंने कितनी पॉपुलेशन, उन्होंने वन ट्रिलियन, वन बिलियन, ठीक है। और किसी देश में गए, उन्होंने कहा भाई कॉन्टिनेंट में चले गए, उन्होंने कहा कितनी पॉपुलेशन है आपके यहाँ की, उन्होंने कहा हमारे कॉन्टिनेंट की पॉपुलेशन है एक ट्रिलियन, ठीक है। तो अगर आपको ये नॉलेज है कि भाई कौन सी जो यूनिट है छोटी होती है, कौन सी यूनिट है वो बड़ी होती है, तो क्रोनोलॉजी बन जाएगी, ठीक है। हाँ चलिए नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा पहला प्रिंटर, दूसरा पब्लिशर, तीसरा है हमारा भाई राइटर, चौथा है एडिटर, एडिटर, और जो है पांचवा जो है सेलर, सेलर। और इसका जो ऑप्शन है वो है कुछ इस तरह, two three four, two three four one five B, ठीक है। इसके अलावा three four two one five, three four two one five C, three four one two five, three four one two five D, ठीक है। इसके अलावा कौन सा वर्ड है, two four three five one, two four three five one, ठीक है। तो अब आप इसको देखें, एडिटर, राइटर, पब्लिशर, सेलर, ठीक है, प्रिंटर। तो ये जब ये आप देख रहे होंगे कि भाई किसी बुक की या किसी न्यूज़पेपर की बात हो रही है, ठीक है। फिर बुक पब्लिश होती है, बुक को कोई राइटर लिखता है, बुक को कोई एडिटर एडिट करता है। एडिटर क्या होता है, जो डिसाइड करता है कि भाई बुक में क्या चीज़ छपेगी, न्यूज़पेपर में क्या चीज़ छपेगी, क्या चीज़ नहीं छपेगी। इसके अलावा बाद फिर क्या आता है, सेलर, जो बुक को बेचता है या न्यूज़पेपर को बेचता है, ठीक है। तो एक तरह से किसी बुक या न्यूज़पेपर के छपने का प्रोसेस है कि, कि एक जो बुक है वो कैसे बनती है, कैसे छपती है, कहाँ जाती है, ठीक है। तो सबसे पहले मान लो बुक है, न्यूज़पेपर को हटा देते हैं, बुक है, बुक को कोई प्रिंटर प्रिंट करता है तो क्या ऐसे ही प्रिंट हो जाएगी? अरे कोई बुक को लिखेगा तो, तो बुक को कौन लिखता है? राइटर। ये राइटर, राइटर बुक को लिखता है, नेक्स्ट जो आपका है, बुक लिख दी, वो गया कि बुक छपवानी है, ठीक है, तो एडिटर कहेगा ठीक है छाप देंगे, लेकिन पहले पढ़ेंगे हम, पता चले कोई कंट्रोवर्शियल चीज़ हुई आपकी बुक में और हमें जेल हो गई बाद में, तो एडिटर उस बुक को देखता है पूरा और फिर डिसाइड करता है कि ये चीज़ छपेगी, ये चीज़ नहीं छपेगी। तो राइटर के बाद बुक कहाँ जाएगी, एडिटर के पास जाएगी, ठीक है, ठीक है। उसके बाद जो बुक है एडिटर के बाद जो पब्लिश करने वाला है पब्लिशर, पब्लिशर के पास जाएगी कि भाई राइट एडिटर कह देगा कि भाई पब्लिश कर दो, कोई कंट्रोवर्शियल चीज़ नहीं है, ये, ये थोड़ी बड़ी चीज़ें हटा दो, ठीक है, और पब्लिश कर दो इसको। चलो फिर उसके बाद जो बुक जाएगी प्रिंटर के पास, प्रिंटर बुक को प्रिंट कर देगा और जो लास्ट में किसके पास जाएगी, सेलर के पास जाएगी, तो सेलर इस बुक को सेल कर देगा, ठीक है। तो ये इस बुक की पूरे बनने की कहानी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे राइटर कौन से नंबर पे है, तीसरे नंबर पे है। एडिटर कौन से नंबर पे है, चौथे नंबर पे है। पब्लिशर कौन से नंबर पे है, दूसरे नंबर पे है। प्रिंटर कौन से नंबर पे है, पहले नंबर पे है, फाइव नंबर पे। देखो three four two one five, देखो कहीं कोई आंसर दिख रहा है, टू वन थ्री नहीं, थ्री फोर टू, ठीक है, one five. Option B will be the right answer, ठीक है। तो देखा कि कैसे एक कुछ वर्ड्स को देखा और उन वर्ड्स को देखते ही एक कहानी बुन दी, ठीक है। मेरे को दिखाई दिए, बुक दिखाई दी, मेरे को एडिटर दिखाई दिया, मेरे को राइटर दिखाई दिया, मुझे प्रिंटर दिखाई दिया, तो मतलब मैं समझ गया कि या तो किसी बुक के छपने की बात हो रही है या किसी न्यूज़पेपर के छपने की बात हो रही है, ठीक है। तो न्यूज़पेपर अगर मान लो, चलो न्यूज़पेपर मैंने मान लिया कि न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर की बात हो रही है, तो न्यूज़ को लिखने वाला भी तो कोई पर्सन होगा, न्यूज़ लेके आएगा, वो लिख के देगा कि ये देखो फलानी फलानी घटना हो गई है। किसके पास जाएगी बुक? बाद में राइटर के पास से न्यूज़ एडिटर के पास में। वो देखेगा कि भाई ये खबर फैलने से कहीं दंगा वंगा तो नहीं भड़क जाएगा, क्रॉस चेक करवाएगा कि भाई ये खबर सही है कि नहीं है, ठीक है। और जिन खबर जो न्यूज़ का जो भी हिस्सा, ठीक है, सेंसिटिव होगा, जिससे दंगे फैलने की या हारमोनी ख़राब होने की आशंका होगी, एडिटर उसको हटवा देगा। एडिटर हटवा के न्यूज़ को भेज देगा पब्लिशर के पास कि भाई छाप दो न्यूज़पेपर में। पब्लिशर देखेगा और पब्लिशर दे देगा प्रिंटर को कि जाओ लगा दो, छाप दो। जब छप जाएगा, न्यूज़पेपर तैयार हो जाएगा, उसके बाद सेलर के पास जाएगा और सेलर उसको बेच देगा, ठीक है। तो ये है आपके बुक और न्यूज़पेपर के छपने की एक कहानी। चलिए नेक्स्ट, ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है भाई है आंध्र प्रदेश, प्रदेश। दूसरा है हमारा यूनिवर्स, ठीक है, उसके अलावा फिर हमारा तीसरा है तिरुपति, तिरुपति। चौथा हमारा जो है वर्ल्ड, वर्ल्ड। फाइव जो हमारा है फाइव, और लास्ट हमारा जो है इंडिया। ठीक है, ऑप्शन कुछ हमारे इस तरह हैं, three one four five two B, इसके अलावा one three five four two, one three five four two. तीसरा ऑप्शन है हमारा three one five four two, three one five four two. इसके अलावा नेक्स्ट हमारा है three one two four five, three one two four five. चलिए, आंध्र प्रदेश एक जगह है, एक स्टेट है, यूनिवर्स जिसमें हम रहते हैं बहुत बड़ा, जिसके अंदर बहुत सारे सन्स हैं, बहुत सारी अर्थ हैं। ठीक है, तिरुपति एक जगह है आंध्र प्रदेश में, ठीक है, तिरुपति बालाजी के नाम से जानते हैं। वर्ल्ड ये हमारी पृथ्वी, इसको वर्ल्ड बोलते हैं। ठीक है, इंडिया हमारा कंट्री। तो कुछ स्पेसेस की बात हो रही है, कुछ प्लेसेस की बात हो रही है। तो देख रहे हो, तिरुपति एक छोटा सा शहर, आंध्र प्रदेश एक छोटा सा स्टेट, इंडिया एक देश, वर्ल्ड दुनिया, यूनिवर्स जिसमें सारी बहुत सारी दुनियाएं हैं। तो एक क्रोनोलॉजी कैसे बनेगी? देखो, सबसे छोटा तिरुपति, ठीक है, दो तरह की क्रोनोलॉजी बनेगी इसमें, देखना आप। ठीक है, तिरुपति, तिरुपति किसके अंदर आता है? आंध्र प्रदेश के, आंध्र प्रदेश के। और आंध्र प्रदेश किसके अंडर आता है? इंडिया में आता है। और इंडिया किसमें आता है? वर्ल्ड में आता है, इसी वर्ल्ड में तो है। और वर्ल्ड किसमें आता है? इस पूरे यूनिवर्स में आता है। बहुत सारी दुनियाएं हैं, यूनिवर्स का पार्ट है, यानी तिरुपति पार्ट है आंध्र प्रदेश का, आंध्र प्रदेश पार्ट है इंडिया का, इंडिया पार्ट है वर्ल्ड का, वर्ल्ड पार्ट है यूनिवर्स का। देखें क्रोनोलॉजी, तिरुपति कौन से नंबर पे? थ्री। आंध्र प्रदेश पहले नंबर पे है। इंडिया कौन से नंबर पे है? पाँचवें नंबर पे है, ठीक है। और फिर इंडिया के बाद आता है वर्ल्ड, वर्ल्ड कौन से नंबर पे है? चौथे नंबर पे है, ठीक है। और यूनिवर्स कौन से नंबर पे है? दूसरे नंबर पे है। यानी कि three one five four two answer देखो, थ्री वन फाइव नहीं, three one, three one five four two, ठीक है। अगर ये आंसर नहीं होता, ठीक है, तो एक और चीज़ ट्राई करके देख सकते हैं। ये तो हम चले हैं छोटे से बड़ा, छोटे से बड़ा, छोट सबसे छोटा तिरुपति, तिरुपति किसके में है? आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, इंडिया में, इंडिया किसमें है? वर्ल्ड में, वर्ल्ड किसमें है? यूनिवर्स में, ठीक है। अब उल्टा चल के देखते हैं, अगर ऑप्शन नहीं मिलता तो। सबसे बड़ा यूनिवर्स, यूनिवर्स में क्या है? एक वर्ल्ड, हमारी दुनिया, हमारी पृथ्वी, ठीक है। वर्ल्ड में क्या है? एक इंडिया नाम का जगह है, इंडिया नाम की जगह के अंदर में एक आंध्रा नाम का स्टेट है, और आंध्रा नाम के स्टेट के अंदर क्या है? तिरुपति है, ठीक है। यूनिवर्स कौन से पे आ रहा है भाई? दूसरे पे आ रहा है। वर्ल्ड कौन से पे आ रहा है? चौथे पे आ रहा है, चौथे, फाइव वन, और आंध्रा आ रहा है तीसरे नंबर पे, तिरुपति तीसरे नंबर पे। तो two four five one three, देखो two four five one three नहीं, तो ये आंसर नहीं होगा। तो इस तरह का जब ऑर्डर बनता है तो दो चीज़ें होती हैं उसमें, एक रिवर्स ऑर्डर होता है, बड़े से छोटा, छोटे से बड़ा, ठीक है। हाँ, तो इस तरह के बहुत सारे एग्जाम्पल अभी आ, बाकी हैं। चलिए कुछ और एग्जाम्पल हम करने की कोशिश करते हैं। जैसे देके रखा है एक, चलिए रैप कर लेते हैं इसको। जो हमारा नेक्स्ट है, पहला बॉल दीवार, ठीक है। दूसरा क्ले, क्ले किसको कहते हैं? मिट्टी को क्ले कहते हैं, ठीक है। चलो हिंदी भी लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वॉल मतलब दीवार, ठीक है। और क्ले किसको कहते हैं? मिट्टी को कहते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या आता है हमारा हाउस। हाउस पता ही है क्या किसको कहते हैं? हाउस मतलब होता है घर, घर, घर। रूम, रूम, ठीक है, रूम मतलब कमरा। और जो लास्ट है हमारा वो है ब्रिक्स। ब्रिक्स, ब्रिक्स मतलब क्या होता है? ईंट। अब हमें दे के रखे हैं इन्होंने ऑप्शन कुछ, 1 2 3 4 5, option A 1 2 3 4 5, option B, option B में कौन मिलेगा आपको? ऑप्शन बी में मिलेगा 2 5 1 4 3, 2 5 1 4 3 सी। इसके अलावा 5 2 1 4 3, 5 2 1 4 3 डी। इसके अलावा फिर two four five, two five four, two five four one three, कुछ ये ऑप्शन दे के रखे हैं हमें। तो देखो, दीवार, मिट्टी, घर, कमरा, ईंट, यानी कि घर बनने का प्रोसेस है, ठीक है। घर किससे बनता है भाई? कमरों से बनता है, दीवार से बनता है, ईंट से बनता है। घर बनने का प्रोसेस है। तो घर बनाने के लिए सबसे पहला एलिमेंट हमें क्या चाहिए? ठीक है, मिट्टी, क्ले। अरे क्ले होगी तभी तो बनेगी ब्रिक, यानी कि ईंट, ठीक है। और जब ईंट होगी तो ईंट से बनेगी दीवार, ईंट से बनेगी दीवार। और जब दीवार बनेगी, दीवार से बनेगा कमरा, रूम। और रूम, बहुत सारे रूम जब बन जाएँगे उसी को बोलते हैं हम लोग हाउस, ठीक है। अरे मान लो कि अगर अर्थ पे मिट्टी नहीं होती कैसे बनता ईंट, और ईंट नहीं होती तो घर कैसे बनता, है ना। तो घर बनाने के लिए सबसे बेसिक एलिमेंट है वो चाहिए क्या? मिट्टी, ठीक है। मिट्टी से बनेगी ईंट, ईंट और ईंट से हमने बनाएँगे दीवार, बहुत सारी ईंटें लगा के। और जब दीवार, चार दीवारें बना देंगे तो वो बन जाएगा कमरा, और बहुत सारे कमरे बन के बनाते हैं हमारा घर। देखो चलो क्रोनोलॉजी करके देखते हैं। क्ले दूसरे पे आ रही है, ब्रिक्स कौन से पे आ रही है भाई? पांचवे पे आ रही है। वॉल कौन से पे आ रही है? पहले पे आ रही है। रूम कौन से पे आ रहा है? चौथे पे आ रहा है। और हाउस कौन से पे आ रहा है? तीसरे पे आ रहा है, ठीक है। 25143, यानी कि 25143। देखो 1 2 3 4 नहीं, ये आंसर नहीं होगा। 25143 यानी कि option B will be the correct answer, ठीक है। Option B will be the correct answer. चलिए ये हो गया। एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम।
नेक्स्ट है हमारा पहला अगर दे के रखा है क्रोकोडाइल, ठीक है, और उसके बाद दे के रखा है लिजार्ड, तीसरा दे के रखा है इन्होंने, तीसरा दे के रखा है भेल, चौथा दे के रखा है इन्होंने हाउस फ्लाई, हाउस फ्लाई, और पांचवा दे के रखा है इन्होंने मंकी, ठीक है। और ऑप्शन आपके कुछ इस तरह हैं, four three two one five, four four three two one five B, option B इनका है जो है four five two one three, four five two one three C, four two five one three, four two five one three D. इसके बाद दे के रखा है three five four one two, three five four one two, देखो ऑप्शन दे के रखे हैं। अब यहाँ देखने की ज़रूरत है, क्रोकोडाइल, मगरमच्छ, लिजार्ड, छिपकली, भेल, बड़ी सी भेल होती है, है ना, भेल मछली आपने सुना होगा, दो तीन हाथियों के बराबर होती है। हाउस फ्लाई एक छोटा सा पतंगा होता है, मक-, मंकी एक बंदर। तो ये सब अलग हैं, कुछ दो समंदर में रह रहे हैं, दो घर में रह रहे हैं, एक कहीं पेड़ों वेड़ों पे रहता है, क्योंकि कोई क्रोनोलॉजी तो बन नहीं रही है किसी हिसाब से, लेकिन एक हिसाब से क्रोनोलॉजी बन रही है, साइज, साइज के हिसाब से क्रोनोलॉजी बन रही है। चलो देखो, सबसे छोटा हाउस फ्लाई, ठीक है, हाउस फ्लाई से बड़ा क्या होता है, छिपकली, लिजार्ड, और लिजार्ड से बड़ा मंकी, मंकी से बड़ा क्रोकोडाइल, और क्रोकोडाइल से बड़ा भेल। सबसे छोटा हाउस फ्लाई पतंगा, लिजार्ड छिपकली, छिपकली से साइज में थोड़ा बड़ा होता है मंकी, मंकी से साइज में बड़ा होता है क्रोकोडाइल, और भेल जो होता है सबसे बड़ा होता है, ठीक है। तो ये क्रोनोलॉजी कुछ लग रही है। चलो देखते हैं इनको, अ, इनकी नंबरिंग करके फिर देखते हैं हमें कौन सा ऑप्शन मिलता है, ठीक है। अगर ऑप्शन मिल गए तो हमारा जो क्रोनोलॉजी है सही है, अगर ऑप्शन नहीं मिले तो हमारी क्रोनोलॉजी गलत है, ठीक है। हाउस फ्लाई चौथे नंबर पे आ रही है, फोर। लिजार्ड कौन से नंबर पे आ रहा है भाई, दूसरे नंबर पे आ रहा है, ठीक है। मंकी कौन से नंबर पे आ रहा है, फिफ्थ नंबर पे आ रहा है। क्रोकोडाइल कौन से नंबर पे आ रहा है, पहले नंबर पे आ रहा है। भेल किस नंबर पे आ रहा है, तीसरे नंबर पे आ रहा है।
देखो कुछ बन रहा है ऐसे four two five one three, चलो फोर थ्री टू नहीं, फोर फाइव टू नहीं, फोर टू फाइव, चलो four two five one three, option C will be the current answer. हमारी जो क्रोनोलॉजी है वो मिल चुकी है, यानी कि जो क्रोनोलॉजी है, जो अरेंजमेंट है वो है साइज के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जो मीनिंगफुल वर्ड में जो लॉजिकल अरेंजमेंट होता है वर्ड्स का, वो कुछ इस तरह होता है कि हमें एक क्रोनोलॉजी, एक ऑर्डर बनाना पड़ता है, एक प्रॉपर ऑर्डर होना चाहिए जो वन टू फाइव या वन टू सिक्स सबको सपोर्ट करे, ठीक है, एक फ्लो में होना चाहिए, ठीक है। अगर आपका ऑप्शन जो है फ्लो में आ रहा है आपका आंसर ठीक है, अगर आपकी क्रोनोलॉजी फ्लो में नहीं है आपका आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। और करने का इनको बस एक ही तरीका, एक ही ट्रिक है कि स्टोरी बनाना सीखो, ठीक है। स्टोरी जिसने बनाना सीख ली, ठीक है, वो लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड्स का जो है किंग है। फिर उसने कोई प्रैक्टिस वैक्टिस की ज़रूरत नहीं है, एक इमेजिनेशन करना सीख गया, लॉजिकल अरेंजमेंट ऑफ वर्ड उसको ऑटोमेटिकली आ गया, ठीक है। तो आपने एक क्रोनोलॉजी बना के चलनी है, ठीक है। तो यही ट्रिक है कि आप स्टोरी फॉर्म में कीजिए, स्टोरी इमेजिन करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। इसका जो टाइप टू बचा हुआ है, ठीक है, हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे, उसके बाद ढेर सारी प्रैक्टिस करेंगे इनकी, ठीक है। कि कोशिश है आपकी कि मतलब हमारी जो कोशिश है आपकी कि हम जितनी प्रैक्टिस करा दें सिर्फ उसमें से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएं ढेर सारे, ठीक है, कोई क्वेश्चन वहाँ से निकल के ना जाए, ठीक है। साथ ही इसके आपकी बहुत सारी प्रैक्टिस हो जाएगी, बार बार इन वीडियोज़ को देखेंगे तो आप स्टोरीज बनाना सीख जाएंगे। टाइप टू में जो है एक वर्ड फॉर्मेशन सीख जाएंगे, वो इससे ईजी है, ठीक है, जो टाइप टू करने जा रहे हैं, ठीक है। तो आज के इस सेशन में इतना ही, तब तक आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you, thank you so much.